तू ही सागए है तू ही किनारा समाजनी आजनी स्थिती ने जोता एक प्रशनत आई छे के पर्णया पची दिक्री नामा बाप कों एक सुन्तर मजानी गीत रचना छे कुची आपो बाई जी तमे किया पटारे मेली मारा मैयर ने शरनाई जी कोई कंकू थापा भूसी दई मने भीते थी उतराओ कोई मिंधर नी मरजादा लई मने पांची का पकडाओ खडकी खोलो बाई जी तमे किया खटाने पोंखी मारा कलरवने कठनाई जी तमे घर चोड़ामा घूगरी आली घरवकरी संकेली तमे अनजान्या उंबरिये थी मारी नदियू बाची ठेली मारग मेलो बाई जी तमे कया कुवाडे वेडी मारा दादा नी वडवाई जी कूची आको बाई जे दिक्री माटे पितानु घर मुकून सासरे जवूं एकले जाने वड़लानी वडवाई नुकपाई ने अलग पड़ूं प्रत्येक माता पितानी आखोमा हर हम्मेश अश्रू लावतूं आ भाववाही कीत एले गुजराती साहित्यनु अनमोल्डतन सैरंद्री प्रबंद काव्यना सर्जन्थी साहित्य पत्पर एक सिमाचिन अंकित करनार कवी सर्जक राध्यापक डोक्टर विनो जोशिन उर्दै पिगालतूं आ सर्जन्थे विनो जोशिना आगीत परज विश्वनी प्रत्येक दिक्री हिपके छड़े छे दादानी वडवाई एकले दिक्री ना जीवननो समग्र पुर्वार्थ वेदना एचे कि दिक्री सासरे आवे एकले सासूमा पदधारी बाईजी पोताना वेन, नेन, कहेन नी कुहाडी थी पेला दादानी वडवाई वेडवा लागे छे ने त्यारे वहूपद धारी दिक्री ने पूछूँ पड़े छे कि तमे किया कठाने पोंकी महरा कलरहुनी कठनाई जी कुची आपोबाई जी दिक्री नो जीवन बेभाग मावे चाहलू जे जीवन नो पुर्वार्ध एक पोथी का खरे पोथी का स्वजुन ने वच्चे हस्ता कुत्ता गेल करता वी ते आने जीवन नो उत्तरार्ध एक अपना वेला खरे पारका ने पोथी का गणवाना होई तेवा परिजन वच्चे सावचेती, सावधानी, सिमित महोल मां हलवा डग मांट नावी ते पुर्वार्ध एटले पियरियों ने उत्तरार्ध एटले सासरियों एक भव मां बे पड़ाव पर जिवी जाने ते दिकरी कुची आपो बाईजी गीत मां कविश्री सासर यानी कठो कठी वर्णावेचे त्यारे आवता सहच अश्रुबिंदी ने आगा खसेडी है तो तरत प्रश्न थाए के आजे शू आविस्तिती छे खरी आजे सर्वत्र आविजवेदना बची छे खरी के ना क्यांक्यांक चाहरमा ने केटलेक स्थड़े खांगी मां आज व्यथा बची छे समर्थ गरंत बगवत गो मंडल दिकरी शब्द दुरु माथी व्यत्पन न थायानू कहे छे दुरु धातुनो अर्थ छे फाडबूम दिकरी बापनू मन फाडवा वाड़ी मनाई छे केमके तेनू रक्षन करवानी और परणावानी फिकर मां बापनू मन दुखी थे जाये छे मानिये के पीयर ये तो बाप एटले जन्म दाता पीता अने माता पन तो पची सासरी जती दिकरी ना परणया पची माबाप कुँँँँँँँँँँँँँँद अने मात्र एज पीयर ये ना माबाप के पची सासरी मापन एक वधू माबापनी भेट इश्वर दिकरी ने आपे छे समग्र मानव जातमा दिकरी एक मात्र सद नश्रीब छे के जिवनमा बेबे माता पीता पामे छे अने तेथी दिकरी ने जिवनमा बे माबापनी काड़ी सेवा सुष्रुषा करवानू भाग्य सापलू छे अने दृष्टिये दिकरी वालनो दर्यों भरी पीयर थी आवे छे अने एज दर्यानी लहरो थी सासर्याने भींजुए छे वड़लानी वडवाईने मूल व्रुक्ष्थि कापो नहीं तो ए वडवाई ज्यां विस्तरे त्या मूल यां उंडा उत्री उगवा लागे ने तमने एम लागे के जाने दिकरी पीयर यू अने सासर्यों नी वच्चनों सेतुबंध बने गई पॉंडिचेरी पासे ना ओरोविल मां मात्रु मंदिर ना पढखा मां एक जबर दस्त वड़ मां थी असंख्य वडवाई ओ निकली छे ने दूर दूर सुद्धी फरी जमिन मां धर्बाई जैने सेतुबंधो सर्जिया छे आउ मात्र वड वुरुक्ष्माज ना थी मां समान सासू, भाई समान दियर ने बहन समान नणंद। याद ए राखवानू के वच्चे थी समान शब्द इकल तो जवो जोई है। दिक्रीना पीयर मां पन एक भावी आवे छे। नणंद भोजाई साथे मलीने एक बिजाना माबापनी सेवा, समभाळ, अरस्परस बदिलेता होई। तो कोई माबापे वृद्धाश्रम ना दर्वाजा जोवा पड़े खरन। अने आम पन कोई दिक्राने लेएने माबाप घर बाहर जता न थी। पन कोई नी दिक्रीने लेएने वृद्धाश्रम भराता होई छे। आ नग मे तेवी पन वास्तविक्ता चे अने ते दुखत चे। बार्डोली मा जन सेवामा गणाडूग डोक्टर परगनाये एनराई डोक्टर अशोक साथे मैत्री करार्ती जीवानू शरू कर्यों। पोताना साधू चरित मातानी साथे ने संगाते। अशोक अमेरिका ने तेना माबाब अहीं बार्डोली माँ। तो परगनाये अशोक ने धर्पत आपी। डोंट वरी। मुझू ने। अशोक ना माता पी ता भीमार थाया। पथारी वश्ट थाया। ने बनने विदायली थी। तेनी पड़के तो परगना चाती। परण्या पहला के पची। ये वो क्या सवाल चे। जन्मदाता वड़ने वाहल करतां करतां पण तेनी वड़वाए। पोताना मुड्याती बीजा वड़ने पण जीवन बक्षी सके चे। आ बक्षी सके हैनु नाम दिखनी चे। तुही सागे है तुही किनारा। रूंडता है तो किसका सहारा।